Hello friends, welcome to my channel my channel Krishna vlog. मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ एक और रिक्वेस्टेड वीडियो, और ये है मटर पनीर। मटर पनीर बहुत तरीक़ों से बनाया जाता है, आई I mean mean, बहुत ज़्यादा वेरिएशंस है। इसको बनाने के लिए जितनी भी तरीके से बनाएं ये बहुत ही डिलीशियस लगता है, मज़ेदार लगता है खाने में, क्योंकि मटर का जो कॉम्बिनेशन है उसके साथ बहुत ही मज़ेदार है। तो मैं इसे अपने स्टाइल में आज बना कर दिखाऊंगी। तो शुरू करते हैं हम इसे बनाना। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच घी घी रखेंगे और इसमें कटे हुए ये प्याज डालेंगे। प्याज को हल्के सुनहरे रंग से फ्राई करेंगे। जब तक ये सुनहरे हरे लाल रंग के नहीं हो जाते तब तक हमें इसे फ्राई करने हैं। ऐड करेंगे। टमाटर को हमने छोटे छोटे पीसेस कर दिए थे, इसको भी हमें अच्छे से थोड़ा सा पकाना है हल्की आंच पे। अब हम इसमें हरी मिर्ची ऐड करेंगे। इसमें ये लहसुन है, लहसुन ऐड करेंगे। और ये छोटे पीस अदरक के हैं, अदरक ऐड करेंगे। अब सब इन सब चीज़ों को अच्छे से थोड़ा फ्राई कर देंगे। तो फ्रेंड्स, ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। हमें इसको ज़्यादा मैश नहीं करना है और इसको अब इसकी अब हम ग्रेवी बनाएंगे। तो चलो इसकी अब हम ग्रेवी बनाते हैं। दोस्तों देखिए, ये आज हमारी ग्रेवी बन चुकी है।
तो ये गर्म हो चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे राई तड़के के लिए, थोड़ा सा ज़ीरा। और ये है तेज पत्ते। और चार पाँच है लौंग। अब इसको अच्छे से फ्राई करेंगे, फ्राई होने देंगे। तो देखिए ये फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे ये ग्रेवी। और इसे अच्छे से अब हम हिलाते रहेंगे जब तक ये अच्छा लाल कलर ना हो जाए, सुनहरे लाल कलर का हो जाएगा। देवा दो, देवा दो बे। जब तक हमको इसको पकाना है तब तक ये लाल कलर का ना हो जाए, सुनहरे लाल कलर का हो जाएगा। उसके बाद हम इसे इसमें ये मटर ऐड करेंगे। दोस्तों देखिए ये हमने मटर ऐड कर दिए हैं। इसको भी हम थोड़े थोड़े टाइम के लिए पकाएंगे।
पापा, मम्मी, दादा, दादी, काका। वो बाबा वो रामो।
नहीं हाँ आवे बोल खेले दी जी बोल खेले
दोस्तों, अब हम इसमें लाल मिर्च ऐड करेंगे। देखिए, दो चम्मच हमने इसमें लाल मिर्च डाल दी है
क्या कौन खेले?
और अब इसमें हम हल्दी ऐड करेंगे। थोड़ी सी हल्दी डाल दी है और थोड़ा सा सूखा धनिया, दो बड़े चम्मच सूखा धनिया ऐड कर दिया है। और इसके बाद एक बड़ा चम्मच नमक डाल दिया हमने। अब इसको हम अच्छे से मैच कर देंगे, इसको मैच होने देंगे। देखिए दोस्तों, कितना अच्छा कलर लग रहा है, खुशबू भी अच्छी आ रही है। बहुत बढ़िया, बहुत मज़ेदार सब्जी बन गई है। देखिए, अब हम इसमें पनीर ऐड करेंगे। ये पनीर पनीर को पाँच मिनट पकने देंगे। इसको हिलाते जाना है ताकि ये कढ़ाई पे न चिपक जाए। तो देखिए, ये अच्छे से रेडी हो गया है। ये मटर पनीर की सब्ज़ी अपनी अच्छे से बन गई है और मैच भी हो गई है। इसमें ऐड करेंगे हम हरा धनिया, हरा धनिया ऐड करेंगे।
दोस्तों, ये अच्छे से और भी मज़ेदार सब्ज़ी लग रही है और अब बन चुकी है और अब इसमें हम गरम मसाला ऐड करेंगे, जो कि मैंने ये घर पर तैयार किया है। देखिए दोस्तों, अब ये अपनी मटर पनीर की सब्ज़ी बन चुकी है। ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है और बहुत ही मज़ेदार। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और लाइक करें। हम फिर मिलेंगे दूसरी वीडियो के लेकर।